मोदी जी के नेतृत्व में आराम से हम लोग, नीतीश जी के नेतृत्व में आराम से यहाँ 40 का 40 सीट जीतेंगे। कहीं तेजस्वी जी का देख लीजिए, दो चार तारीख को जून को रिजल्ट आएगा, उसमें कहीं अता पता नहीं रहेगा।
लेकिन
प्रधानमंत्री जी के मीटिंग में अपना जब मेरे साथ कम से 100 गाड़ी लोग जा रहे, 100 गाड़ी में लोग जा रहे हैं वहाँ। देखिए, मुंगेर में तो टोटल हम लोग के समाज के टोटल वोट ललन जी को और एनडीए को मोदी जी के नेतृत्व में सारा वोट जा रहा है, कहीं कोई कोई वोट का कोई बिखराव नहीं है।
news4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। राजनीति पिच पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार चौवा छक्का लगाए जा रहे हैं, क्या इस बार सफल हो पाएंगे? हमारे साथ बात करने के लिए हैं Gyanendra Singh Gyanu, बीजेपी के वरिष्ठ नेता। क्या इस बार लग रहा है सर तेजस्वी यादव का एक परफॉर्मेंस?
नहीं नहीं, तो ऐसा कुछ नहीं है। तेजस्वी यादव का अपना कुछ ऐसे प्रचार प्रचार तंत्र अपना उसको केवल ये कर रहा है। यहाँ मोदी जी के नेतृत्व में आराम से हम लोग, नीतीश जी के नेतृत्व में आराम से यहाँ 40 का 40 सीट जीतेंगे। कहीं तेजस्वी जी का देख लीजिए, दो चार तारीख को जून को रिजल्ट आएगा, उसमें कहीं अता पता नहीं रहेगा।
लेकिन आ, आ, आप भी मुंगेर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं और आप भी आ, उस कार्यक्रम में शाम शिरकत करने जा, पहुं, जा, जा, पहुंचेंगे। क्या वहां मुंगेर में क्या लग रहा है इस बार?
मुंगेर में निश्चित रूप से जीतेंगे, ललन सिंह जीतेंगे। हम लोग अपना काफ़ी वहाँ मेहनत भी कर रहे हैं और हम कल काफ़ी संख्या में बाढ़ से अपने क्षेत्र से प्रधानमंत्री जी के मीटिंग में अपना जब मेरे साथ कम से 100 गाड़ी लोग जा रहे, 100 गाड़ी में लोग जा रहे हैं वहाँ, और वहाँ बड़ी जनसभा होगी मोदी जी का, और उससे ललन जी को और मोदी जी के जाने से और भी जीत सुनिश्चित हो जाएगी और भी फायदा होगा।
लेकिन कहा जा रहा है कि लोकसभा चुनाव के बाद जो है समीकरण बदल सकता है bihar की राजनीति में, या फिर आ, आ, सरकार पर भी जो है संकट आ, देखा जाएगा ऐसा?
देखिए, अभी तो सरकार पर कोई संकट का सवाल, जब सरकार का संकट बीच में था वो तो संकट में कुछ ही लोग जितना सब कुछ तोड़ मोड़ जित कोशिश जितना किए आरजेडी को लोग कुछ नहीं कर पाए, तो अब क्या, अब तो कुछ हो ही नहीं सकता है। अब तो एकदम यहाँ पर सरकार अभी फ़िलहाल 25 तक कहीं कोई नीतीश जी को कोई दिक्कत नहीं है सरकार में।
Bihar की राजनीति में जातिवाद की जो राजनीति है वो कभी समाप्त तो होता नहीं दिख रहा है, और आप जिस समाज से आते हैं, क्या इस बार लग रहा है मुंगेर में आप तोड़ पाएंगे?
नहीं, देखिए, मुंगेर में तो टोटल हम लोग के समाज के टोटल वोट ललन जी को और एनडीए को मोदी जी के नेतृत्व में सारा वोट जा रहा है, कहीं कोई कोई वोट का कोई बिखराव नहीं है।
लेकिन काराकाट सीट को लेकर के क्या लग रहा है, वहाँ पवन सिंह है और उपेंद्र कुशवाहा मैदान में हैं, तो
हमको नहीं लगता है लोग अंतो अंतोगत्वा लोग मोदी जी के नाम पर वोट करेंगे।
पूर्णिया लोकसभा सीट को किस रूप में देख रहे हैं? तेजस्वी यादव के लिए प्रतिष्ठा बन चुकी है।
ना, हाँ, तो प्रतिष्ठा उनका प्रतिष्ठा नहीं रहेगी वहाँ, वो जेडीयू जीतेगा वहाँ।
संतोष कुशवाहा जीतेगा वहाँ।
पप्पू यादव को लेकर के क्या,
पप्पू यादव वगैरह वोट काटेंगे और संतोष कुशवाहा के जीत को सुनिश्चित करेंगे वहाँ।
पप्पू यादव का क्या दाल गलेगा इस बार पूर्णिया में?
नहीं नहीं, सवाल पैदा नहीं होता। वो जेडीयू के जीत को सुनिश्चित, एनडीए के जीत को सुनिश्चित करेंगे।
चालीस सीट का दावा आप लोग कर रहे हैं, लेकिन तेजस्वी यादव जो है कई सीटों पर दावा कर रहे हैं कि एनडीए के प्रत्याशियों को परास्त करेंगे।
देखिए, वो तो दावा करने के लिए बसपा भी दावा कर सकता है कि हम इतना सीट पर जीत सकते हैं, लेकिन वही होता है, पिछले बार भी लोग दावा कर रहे थे, लेकिन उनचालीस सीट तो जीती एनडीए ही जीती।
कई प्रत्याशियों को लेकर के भी भाजपा के नेता में जो है नाराजगी देखी जा रही है,
वो हर पार्टी में होता है, हर पार्टी में वो नाराज़गी होती है, लेकिन उससे कोई वोटर के बीच में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है उससे।
तो क्या आप लोग मदद करेंगे? मदद करेंगे आप लोग?
ना ना, वोटर के बीच में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वोट वोटर वोट देगा, जहाँ देना है वहीं देगा।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
धन्यवाद धन्यवाद।
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था बीजेपी विधायक Gyanendra Singh Gyanu का। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है मुंगेर में जनसभा में पहुंचने वाले हैं। इससे पहले Gyanendra Singh Gyanu ने जो है बड़ा दावा किया और कहा है कि भारी मतों से जो है मुंगेर लोकसभा सीट एनडीए जीत रहा है। इसका बस इतना ही, बने रहिए news4nation के साथ। धन्यवाद।